नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हमने आलू से बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी नाश्ता बनाया है, स्नैक्स बनाया है, जिसको आप बाज़ार और रेस्टोरेंट में खाने जाते हैं तो बहुत महंगा मिलता है और कई कई रेस्टोरेंट में तो ऐसे मिलता है ना कि स्वाद भी उसका अच्छा नहीं होता है। तो आप लोग अपने स्वाद के हिसाब से अपने घर में बना सकते हैं, जैसे कि मिर्च ज़्यादा हो गया या फिर टमाटो ज़्यादा हो गया, जिसे कम क्वान्टिटी करके आप डाल सकते हैं इसमें। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। और हमने ये आलू लिया था, दो आलू, इसको हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था ताकि ये आलू ना हम उबालें तो ये जल्दी से उबल जाए। तो हमने इसको काट के उबाल लिया है। इसको हम छील लेते हैं और इसी तरह से हम सारा छिलका इसका हटा देंगे। इसके बाद हम इसको मैश करेंगे। तो अगर हमारी वीडियो पे नए हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए हमने सारा आलू छील लिया है और आलू को ना अच्छे से मैश कर लेंगे। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इसको बहुत अच्छे से मैश कर लीजिएगा। हो सके तो आप चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन गरम-गरम आलू है ना उसको मैश करते हैं तो मैश हो जाता है आसानी से। तो चलिए आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। उसमें हमने तीन से चार चम्मच अरारोट पाउडर डाला है। अरारोट पाउडर डालने के बाद इसको अच्छे से हाथों से जैसे आटा गूंदते हैं ना उसी तरह, इसमें पानी वगैरह बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि आलू जो गीला होता है ना उसी में ये इकट्ठा हो जाए। इसको अच्छे से हम गूंद लेते हैं, डो की तरह हो गया है ये। और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसको अच्छे से चिकना कर लेंगे। चलिए इस तरह से हमने इसको एकदम चिकना कर लिया है और इसको हम गोल गोल कर लेते हैं। मतलब जितना आपको साइज बनाना है, जितना बड़ा, उसके हिसाब से आप छोटी छोटी गोलियाँ सी बना लीजिएगा। तो देखिए इसी तरह से हम शुरू में आप छोटे साइज़ का ही बनाइएगा क्योंकि ये फूलता भी है तो ये साइज़ में बड़ा हो जाता है। तो चलिए इसी तरह से हम छोटी छोटी गोलियाँ बना लेंगे और इसी तरह से हम सारी गोलियाँ बना लेते हैं। फिर इसको हम शेप देंगे और इसको mushroom nashta भी बोलते हैं। ये मशरूम के शेप का होता है, बहुत लोग पसंद करते हैं, बच्चे तो इसको बहुत चाव से खाते हैं। तो चलिए हम इसको शेप देते हैं। तो ये हमने बोतल लिया है, आप किसी भी चीज़ का बोतल ले सकते हैं। इस तरह से हम इसको बोतल रखेंगे बोतल के और इसको ऐसे शेप दे देंगे। तो इसी तरह से ये मशरूम शेप का बन जाता है। तो कई लोग इसको नहीं खाते हैं, जैसे बना हुआ देखते हैं तो कहते हैं ये पता नहीं किस चीज़ का बना है, अच्छा नहीं है। लेकिन घर में आप बना के खाएंगे ना तो आप लोग इसी के दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए इसी तरह से हमने सारे का शेप बना लिया है।
गैस की तरफ आ गए हैं। तो गैस पे हमने पैन रख, हमने दो गिलास पानी डाला है और पानी जब उबाल आ जाएगा ना तो इसमें आधा ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने से क्या होगा ना कि जे जो ये हमने बना रखा है ना मशरूम की साइज डिज़ाइन था, वो इसमें डालेंगे ना तो ये चिपकेगा नहीं। तो पानी में उबाल आ जाएगा तभी ये, ये काम करना है। तो चलिए पानी में उबाल आ गया था, हम सारा में डाल देंगे। तो इसको हम दस मिनट के करीब इसको अच्छे से उबालेंगे। तो देखिए इसको अच्छे से उबालना है। ये उबलते उबलते ना ट्रांसपेरेंट हो जाता है, तो समझो पक गया है और पानी से ऊपर भी आ जाता है। तो बस इसको आसानी आसानी से आप बना सकते हैं अपने घर में। और इसको सावधानी से आप इसको गैस कर दीजिए बंद और सावधानी से इसको पानी में डाल दीजिए। पानी एकदम ठंडा होना चाहिए। फ्रिज का पानी ले लीजिएगा या फिर बर्फ़ के स्लाइस डाल के इसमें पानी में ले लीजिएगा, बहुत ठंडा होना चाहिए पानी। तो चलिए इसको हमने पानी में डाल के निकाल दिया है बाहर। और एक हमने पैन लिया है। पैन में हम दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। इसके बाद हमने तीन से चार जवा लहसुन, एक चम्मच मानिए लहसुन को बारीक बारीक काट के डाल दिया। एक छोटे साइज़ का हमने प्याज डाला है। अगर आपको प्याज नहीं पसंद है तो आप स्किप कर दीजिएगा। वैसे जो सब्जियां पसंद है वो सारे डाल सकते हैं इसमें, और नहीं है तो आप लहसुन और मिर्ची से भी बना सकते हैं। बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए एक छोटे साइज़ का हमने टमाटर भी डाल दिया है। से तीन हरी मिर्च को हमने लंबे लंबे काट के डाल दिया है। तो बस इनको हल्का सा भुनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा भूनना है। टमाटर को गलाना नहीं है बिल्कुल। तो चलिए इसके बाद इसमें हमने जो नाश्ता पानी में से निकाल के रखा है वो डाल देंगे अपना मशरूम। आप लोग इसको रेडीमेड मशरूम कह सकते हैं। जैसे जो वो मशरूम आता है उसको तो उगाते हैं या उसकी खेती करते हैं, ये तो अपने हाथ से बनाते हैं, तो समझो ये रेडीमेड मशरूम हो। तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद इसमें हम एक चम्मच डालेंगे सोया सॉस, एक चम्मच से थोड़ा कम डालेंगे, और एक चम्मच हमने टमाटो सॉस डाल दिया है। थोड़ी सी हम स्वाद के अनुसार या अपने तीखा खाने के हिसाब से हम चिल्ली फ्लेक्स डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आधा चम्मच हम चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और कलर के लिए हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। तो इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे। थोड़ा सा मतलब ये थोड़ा गीला सा हो जाए, बस इतना ही पानी डालना है बिल्कुल। तो समझो कि दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे बिल्कुल। और डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देख सकते हैं ये पानी सूख गया है, मतलब थोड़ा सा नमी है इसमें, तो बस गैस कर देंगे बंद और हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ना, ये नाश्ता बनाना कितना आसान है और बहुत टेस्टी लगता है ये। आप लोग अपने घर में ये नाश्ता ज़रूर से बनाइएगा और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी और आप लोग अपने घर में कब बना रहे हैं और अपने बच्चों को, बड़ों को, सभी को बना के कब खिला रहे हैं। तो सभी शौक रह जाएंगे कि आपने ये मशरूम कैसे बनाया है, मशरूम वाला नाश्ता, रेडीमेड मशरूम। तो चलिए इस तरह से आप लोग भी अपने घर में बनाइए और खाइए और हमारी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।